जादुई तरबूज। ये कहानी उत्तर भारत में बसे एक गांव की है, जहां शंकर अपनी पत्नी गायत्री और बेटी रेखा के साथ रहता था। शंकर का पूरा परिवार बहुत मेहनती था। वो हर साल अपने खेतों में तरबूज की खेती करता था और उसे मंडी में जाकर बेचा करता था। हर बार की तरह इस बार भी शंकर अपने खेत में तरबूज की खेती करने वाला था। रेखा, आज तुम्हें स्कूल नहीं जाना क्या? नहीं पिताजी, मेरी बारहवीं की परीक्षा हो गई है। अब तो परिणाम आने के बाद में कॉलेज जाऊंगी। <laughs> ठीक है ठीक है, कॉलेज चली जाना। रेखा ने बारहवीं की परीक्षा दी थी और वो उसके बाद कॉलेज जाना चाहती है। शंकर भी अपनी बेटी को खूब पढ़ाना चाहता है। गायत्री दूसरी तरफ खाना बना रही थी। अरे गायत्री, तुम जल्दी से खाना बना लो, मैं भी बैलों को चारा खिलाकर और उन्हें पानी पिलाकर आता हूँ, फिर हमें खेत में जाना है। ठीक है जी, बैलों का काम देख लो, तब तक मैं खाना बना देती हूँ। शंकर अपने बैलों को पानी पिलाता है और उन्हें खाने को चारा डाल देता है। उसके बाद सब घर वाले खाना खाते हैं और बैलों को लेकर वो खेत में जाते हैं और खेतों को जोतते हैं। गायत्री और रेखा मिलकर जोते हुए हिस्से में तरबूज के बीज बोते हैं। शाम तक उनका सारा काम खत्म करके वो घर आते हैं। कुछ दिनों के बाद सब मिलकर खेत को सींचते हैं। ऐसे ही खेत का काम करते करते दो महीने गुजर जाते हैं। इस बार खेत में तरबूज की खेती बहुत अच्छी हुई थी। शंकर और उसकी पत्नी मिलकर तरबूजों को तोड़ते हैं। इस बार तरबूज की फसल अच्छी हुई है। अगर इसका दाम भी सही मिल गया तो रेखा की पढ़ाई में कोई दिक्कत नहीं होगी। हम रेखा का किसी अच्छे से कॉलेज में दाखिला करवा देंगे। और शंकर सारे तरबूज लेकर मंडी जाता है, लेकिन मंडी में उसको बहुत कम रेट मिलता है। देखिए भाई, आप तो बहुत कम दाम बोल रहे हो, ऐसे तो मुझे कुछ भी नहीं बचेगा। अरे यही दाम मिलेगा, देना है तो दे दो, नहीं देना तो जाओ यहाँ से और अपने तरबूजों को भी ले जाओ, यहाँ और भी बहुत लोग हैं। शंकर दुखी मन से सारे तरबूज लेकर अपने घर आ जाता है। अरे ये क्या, आप सारे तरबूज लेकर घर आ गए, क्या हुआ, मंडी बंद थी क्या?
क्या बताऊं गायत्री, ये मंडी वाले तरबूज के पैसे भर नहीं दे रहे। बोल रहे थे सारे तरबूज पाँच सौ रुपए में दे दूं। पिताजी, ये तरबूज हम मंडी की बजाय सीधा लोगों को भी तो बेच सकते हैं। बात तो तुम सही कह रही हो। शंकर सारे तरबूज लेकर शहर के बाजार में जाता है और वहां सड़क किनारे तरबूजों को रख लेता है। शंकर के तरबूज देखकर लोग तरबूज लेने लगते हैं और उसके हाथों हाथ सारे तरबूज बिक जाते हैं। शंकर खुशी खुशी अपने घर जाता है। अरे, सारे तरबूज बिक गए? हाँ हाँ, सारे तरबूज बिक गए। देखा हमारी बेटी कितनी समझदार है। अब हम रेखा का कॉलेज में दाखिला करवा सकते हैं। ये सब बातें ओम प्रकाश सुन रहा था और उसे पैसे रखते हुए भी वो देख लेता है। ओम प्रकाश शहर के ही गांव में रहता था। वो बहुत लालची इंसान था। <laughs> इस साल का इंतजाम तो हो गया। रात होते ही ओम प्रकाश चुपके से शंकर के घर जाता है और उसके सारे पैसे चुरा लेता है। अरे, ये संदूक तो मैंने चुरा लिया। अब इन पैसों से मैं तरबूज की खेती करूंगा। फिर देखना कितनी जल्दी मैं भी धनी हो जाऊंगा। <laughs> सुबह सुबह वह बाजार से बीज लाता है और खेतों को जोतकर वो सारे बीजों को बो देता है। इधर सुबह सुबह शंकर और उसकी बेटी रेखा कॉलेज जाने के लिए तैयार होते हैं। गायत्री, जरा संदूक से कुछ पैसे तो निकाल कर दे दो। गायत्री देखती है कि वहां कोई संदूक नहीं था। हे भगवान, हम तो लुट गए। ये संदूक कहाँ चला गया? उसमें सारे पैसे और गहने थे। सब लोग दुखी हो जाते हैं। अब हम क्या करेंगे? रेखा का दाखिला वो सब अब कैसे होगा? पिताजी, आप दुखी मत हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। अगले दिन शंकर खेत में जाता है और काम करने लगता है। कुछ दिनों के बाद शंकर फिर से तरबूज तोड़ता है और उन्हें बाजार में ले जाकर बेचता है। इधर ओम प्रकाश खेत में खूब दवाइयों का प्रयोग करता है, जिससे कि तरबूज जल्दी तैयार हो सके। कुछ ही दिनों में प्रकाश के खेतों में तरबूज लगते हैं और वो दवाइयों से इतनी जल्दी बड़े हो जाते हैं और प्रकाश बड़े बड़े तरबूज लेकर सड़क के किनारे बेचने लगता है। तभी वहां एक औरत प्रकाश से एक तरबूज लेती है।
भाई जी, इसे थोड़ा काट के तो बताओ, पका है या नहीं? अरे इतना बड़ा तरबूज है बहन जी, पका तो होगा ही, और क्या ये कच्चा लग रहा है? हम्म, चलो कोई नहीं, फिर भी मैं आपको काट कर दिखा देता हूँ। प्रकाश जैसे ही तरबूज काटता है तो वो अंदर से कच्चा निकलता है। देखो कैसे कच्चे तरबूज बेच रहे हो, वो तो अच्छा हुआ कि मैंने काटने को बोल दिया, नहीं तो तुम तो मुझसे कच्चे तरबूज के पैसे ले लेते। बाजार में सब लोगों को पता चलता है कि प्रकाश तो कच्चे तरबूज बेच रहा है, इसलिए उससे कोई भी तरबूज नहीं लेता। अगले दिन प्रकाश तरबूज को अंदर से लाल करने वाला रंग लाता है और वो सारे तरबूजों को लाल रंग के इंजेक्शन भरकर लगा देता है। और फिर एक तरबूज काटता है तो वो तरबूज अंदर से एकदम लाल था। <laughs> अब देखता हूँ कैसे उस शंकर के तरबूज बिकते हैं। अब तो लोग बड़े-बड़े और लाल तरबूज मेरे से ही लेंगे। अगले दिन प्रकाश पांच रुपए का एक तरबूज ऐसा लिखकर एक बोर्ड लगा देता है, लेकिन तब भी कोई भी लोग उससे तरबूज नहीं खरीदते। सब शंकर से ही तरबूज खरीद रहे थे और शंकर को खूब मुनाफा होता है। मुझे इस शंकर का ही कुछ करना होगा। अगली रात प्रकाश शंकर के खेत में जाता है और शंकर के खेत के सारे तरबूज तोड़ लेता है। अगर सब तरबूज घर लेकर जाऊंगा तो सबको पता चल जाएगा। हम्म, ऐसा करता हूँ, सारे तरबूज पास की नदी में बहा देता हूँ। शंकर के तरबूज ही नहीं रहेंगे तो वो बेचेगा क्या? <laughs> फिर तो सब मुझसे ही तरबूज खरीदेंगे। वाह प्रकाश, क्या दिमाग है तेरा। प्रकाश रात के अंधेरे में ही सारे तरबूज बैलगाड़ी में रखकर नदी के किनारे जाता है और जैसे ही वो नदी के किनारे तरबूज गिराने लगता है, साथ ही प्रकाश भी नदी में गिर जाता है। वहां उसे बचाने वाला कोई नहीं था और वो पानी में डूबकर मर जाता है। सुबह जब शंकर खेत में जाता है तो पूरा खेत खाली था। शंकर सर पकड़कर रोने लगता है। तभी वहां धरती माता प्रकट होती है। शंकर, रोना बंद करो, मैं तुम्हारी मेहनत और ईमानदारी से बहुत खुश हूँ। आज से तुम्हारी सब मुसीबत खत्म हो गई है। धरती माता उसे एक बड़ा सा तरबूज देती हैं। ये कोई साधारण तरबूज नहीं, जादुई तरबूज है। इसमें से तरबूज का जूस निकलेगा जो कभी खत्म नहीं होगा।
शंकर धरती माता का धन्यवाद करता है और तरबूज को लेकर वो अपने घर जाता है और अपनी पत्नी और बेटी को सारी बात बताता है। इधर लोग बताते हैं कि प्रकाश की बैलगाड़ी नदी में मिली है और पूरी नदी में तरबूज ही तरबूज थे। उसके बैल तो बच गए, लेकिन प्रकाश नहीं बच सका। शंकर सब समझ जाता है। अब शंकर तरबूज का जूस बेचता है और बहुत से पैसे कमाता है और वो गांव का सबसे अमीर आदमी बन जाता है और वो जरूरतमंद लोगों की मदद किया करता था। कुछ आदमी हाथ में मोटी लाठियां लिए आवारा गायों को भगा रहे थे। अरे आज तो इन्हें नहीं छोड़ेंगे, हमारी सारी फसल बर्बाद कर दी है इन जानवरों ने। तभी वहां से गोपी गुजर रहा था।
अरे अरे भाई, क्यों इन बेजुबान जानवरों के पीछे भाग रहे हो?
अरे तुमको क्या पता इन जानवरों ने हमारी सारी फसल बर्बाद कर दी, आज तो इनको यहाँ से भगा कर ही मानेंगे। गोपी ने अपने खेतों में गेहूं की फसल की जगह तरबूज की बेलें उगाई हुई थी। अरे भाई इसको क्यों बता रहे हो, इसने तो गेहूं की फसल उगाई ही नहीं है।
तो फिर खाएंगे क्या?
तरबूज। <laughs> दोनों हंसते हंसते उन जानवरों के पीछे भाग रहे थे। गोपी अपने खेतों में काम करने लगता है। गोपी बहुत मेहनती किसान था और वो दिल का बहुत अच्छा था। सुबह से शाम हो जाती है। इस समय सब लोग अपने घरों को लौट आए थे।
आज के लिए इतना बहुत है, आज तो मैंने बहुत सारा काम कर लिया। चलो अब घर चलता हूँ, बाकी सुबह आकर देखूंगा।
गोपी अपने खेत से घर लौट रहा था। तभी वो देखता है कि एक गाय और उसका बच्चा पेड़ के नीचे बैठे हैं। गाय की पीठ पर बहुत बड़ा घाव हो रखा था और उससे बहुत खून निकल रहा था।
हे भगवान, ये लोगों ने गाय को कितना मारा है, देखो तो सही कितना बड़ा घाव है।
गोपी जल्दी से घर जाता है और अपनी पत्नी के साथ बाल्टी में पानी लाता है और हल्दी तेल गर्म करके भी लाता है। दोनों उस गाय और उसके बच्चे को पानी पिलाते हैं और उसकी पीठ पर हल्दी और तेल का लेप लगाते हैं। हे भगवान, इन बेजुबान जानवरों को कितना दर्द सहना पड़ता है। पता नहीं लोग इतने निर्दयी कैसे हो जाते हैं। सुनो जी, क्यों ना इस गाय और इसके बच्चे को हम अपने घर ले चलें?
हाँ, लेकिन इस समय ये चलने के लायक नहीं है। अभी इन्हें यहीं आराम करने दो, कल सुबह जल्दी आकर हम इन्हें अपने घर ले चलेंगे।
कुछ देर के बाद गोपी और सुमन घर आ जाते हैं। अगली सुबह सुबह जब गोपी और सुमन वहाँ जाते हैं तो वहाँ गाय और उसका बच्चा नहीं थे। वो दोनों आसपास सब जगह देखते हैं, लेकिन दूर दूर तक गाय और उसका बच्चा कहीं भी नहीं दिखाई दे रहे थे। गोपी और सुमन निराश होकर घर आ जाते हैं।
आखिर रात को वो दोनों कहाँ चले गए होंगे?
जी कहीं किसी ने उन्हें रात को वहाँ से भगा तो नहीं दिया। बेचारे कितने दर्द में थे।
अब ये तो भगवान ही जाने कि वो दोनों कहाँ गए होंगे।
उसके बाद गोपी अपने खेतों में काम करने के लिए चला जाता है। गोपी के खेतों में तरबूज की अच्छी फ़सल उगी हुई थी।
अरे, तरबूज तो बहुत अच्छे लगे हैं और मंडी में बेचने के लायक भी हो गए हैं।
गोपी खेत से कुछ पके हुए बड़े तरबूज तोड़ रहा था। अरे क्या बात है गोपी भाई, आपने तो एकदम बढ़िया तरबूज उगाए हैं। पूरे गांव में किसी ने भी तरबूज की खेती के बारे में कभी नहीं सोचा होगा और आपने इतने बड़े बड़े तरबूज उगा कर दिखा दिए।
हाँ, हाँ रोशन भाई, मेहनत से भला क्या नहीं हो सकता।
गोपी एक तरबूज रोशन को देता है।
ये लो एक तरबूज आप भी ले जाओ, बच्चों को खिलाना बहुत खुश हो जाएंगे भैया।
रोशन तरबूज लेकर अपने घर जाता है और दूसरी तरफ गोपी बाकी तरबूज लेकर मंडी जाकर बेच देता है। मंडी में तरबूज के अच्छे दाम थे और उसे अच्छे पैसे मिलते हैं। अरे ये लो बच्चों, आज तुम्हारे लिए दुकान से तरबूज लाया हूँ। वाह पिताजी, तरबूज तरबूज मेरे मुंह में तो पानी ही आ गया। अरे वाह, देखो कितना सुंदर तरबूज है। रोशन की पत्नी सबको तरबूज काट कर देती है। अरे वाह, क्या मीठा तरबूज है। दूसरी तरफ गोपी मंडी से घर आता है।
ये लो सुमन, आज तरबूज बेच कर आया हूँ, इसलिए सोचा आज मछली ले चलूं। कितने दिनों से कुछ अच्छा नहीं खाया था। चलो जल्दी से इसे पका दो।
अच्छा जी, मछली, क्या बात है, लाओ अभी पका देती हूँ। सुमन मछली पकाती है, फिर वो दोनों खाना खाते हैं।
सुमन, कल तो जल्दी से खेत में जाना होगा और सारे तरबूज तोड़ने होंगे। बहुत सारे तरबूज पके हुए थे।
कोई बात नहीं जी, कल ना मैं भी आपके साथ चलूंगी। और फिर वो दोनों सो जाते हैं। इधर रोशन रात के अंधेरे में गोपी के खेत में जाता है और सारे तरबूज तोड़ लेता है। <laughs> अरे कितने सारे तरबूज हैं, अब इनको बोरियों में डालकर एक एक करके अपने घर ले जाऊंगा और सुबह सुबह मंडी में बेच दूंगा। रोशन जैसे ही तरबूज को उठाने लगता है तभी वहां एक गाय आती है और वो रोशन को जोर से टक्कर मारती है और रोशन वहीं गिर जाता है। अगली सुबह जब गोपी और सुमन खेत में पहुंचते हैं तो वहां तरबूज का एक बड़ा सा ढेर लगा था। अरे ये क्या जी, आप रात को ही तरबूज तोड़कर चले गए थे?
अरे भाग्यवान, मैं तो अभी तुम्हारे साथ आया हूँ, ये तरबूज किसने तोड़ दिए?
गोपी और सुमन देखते हैं कि साथ ही में रोशन उनके खेत में लेटा हुआ था।
अरे रोशन भाई, आप यहाँ क्या कर रहे हो?
रोशन आंखें खोलता है और वो बहुत डरा हुआ था। अरे भाई मुझे माफ कर दो, मुझे पता नहीं क्या हो गया था। गोपी सब समझ जाता है। रोशन भी उठकर वहां से भाग जाता है। गोपी और सुमन सारे तरबूजों को गाड़ी में लदवा देते हैं और गोपी उन्हें मंडी ले जाता है। तरबूज बेचकर उसे अच्छे पैसे मिलते हैं। अब हर रोज गोपी तरबूज तोड़कर मंडी में बेचता था, लेकिन फिर भी खेत में तरबूज कम नहीं हो रहे थे। ऐसे ही समय बीतता गया। अब गोपी को लगभग तरबूज बेचते हुए दो महीने हो गए थे और उसने अच्छे पैसे जमा कर लिए थे। पूरे गांव में लोग गोपी के तरबूज की खूब प्रशंसा करते थे। कुछ दिनों के बाद बरसात का मौसम आ जाता है। लगातार बारिश होने लगती है।
सुमन, दो तीन दिन से लगातार बारिश हो रही है। खेत में इतने सारे तरबूज लगे थे, ज्यादा बारिश से सब खराब हो जाएंगे।
देखिए, भगवान जैसा चाहेंगे ना वैसा ही होगा। वैसे भी अब तक इस तरबूज की खेती ने हमें बहुत अच्छी कमाई करके दी है।
कह तो तुम बिल्कुल सही रही हो।
दो दिन के बाद बारिश कम हो जाती है और लोग अपने घरों से बाहर निकलते हैं। गोपी देखता है कि उसका सारा खेत खाली था। सब तरबूज जो भी थे वो सब पानी में बह गए थे। उसके खेत में सिर्फ दो तरबूज बचे थे। गोपी जब ये देखता है तो उसे बहुत दुख होता है कि उसका तरबूज का खेत अब पूरा खाली हो गया है। गोपी वो दो बड़े-बड़े तरबूज घर लेकर वापस आता है।
सुमन, ज्यादा पानी की वजह से हमारे सारे तरबूज बह गए। खेत में बस ये दो तरबूज मिले हैं, इन्हें काट लो। अपने खेत के अंतिम तरबूज हम भी तो खाकर देखें।
सुमन जब एक तरबूज काटती है तो उसमें से सोने के बीज निकलते हैं। हे भगवान, ये कैसा जादू है? ये देखो जी, तरबूज के अंदर सोने के बीज। गोपी भी सोने के बीज देखकर हैरान हो जाता है।
अरे, दूसरे तरबूज को भी तो काट कर देखना जरा सुमन।
सुमन दूसरे तरबूज को भी काटती है तो दोनों की आंखें खुली रह जाती हैं।
अरे, दूसरे तरबूज में हीरे, ये सब क्या हो रहा है?
जी लगता है ना आपने कुछ अच्छे कर्म किए थे तो भगवान आपसे बहुत खुश हैं, तभी तो ये जादुई तरबूज हमारे खेत में आए। दोनों की आंखें खुशी के आंसुओं से भरी थी। दोनों भगवान का धन्यवाद करते हैं। ये कहानी रामपुर नाम के गांव की है, जहां बंसी अपनी पत्नी राधा और बेटी सुमन के साथ रहता है। वो बहुत गरीब होता है, सर छुपाने के लिए भी उसके पास घर नहीं होता। वो एक टूटी फूटी सी झोपड़ी में अपने परिवार के साथ रहता है। एक दिन बंसी अपनी बेटी सुमन के साथ बाजार से आ रहा होता है। तभी सुमन कहती है, पिताजी मुझे तरबूज खाना है।
बेटा, अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं, जब पैसे आएंगे तो मैं तुम्हें तरबूज खिला दूंगा।
दोनों चुपचाप चलने लगते हैं। चलते चलते अचानक बंसी देखता है कि उसके सामने से एक ट्रक आ रहा होता है जिसमें तरबूज लदे होते हैं और उसमें से एक तरबूज गिर जाता है। तरबूज के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। बंसी उसे उठाता है और सुमन को खाने को देने लगता है। तभी वहां एक बूढ़े पति पत्नी आ जाते हैं। बेटा, मेरी पत्नी को बहुत भूख लगी है, क्या तुम ये तरबूज मुझे दे सकते हो? ये सुनते ही सुमन कहती है, बाबा आप और दादी आप दोनों यहाँ बैठो, मैं आपको तरबूज खिलाती हूँ। सुमन दोनों बूढ़े पति पत्नी को सारा तरबूज खिला देती है। उसके बाद दोनों सुमन को बहुत आशीर्वाद देते हैं। बंसी और सुमन जाने लगते हैं कि तभी बूढ़े बाबा उसे रोकते हुए वो तरबूज के छिलके रखने को देते हैं और कहते हैं, बेटा ये तरबूज के छिलके रख लो और इसमें ये बीज लगा देना, फिर देखना क्या होता है। ये सुनकर बाबा और दादी छिलके में बीज कैसे लगा सकते हैं? हाँ बेटा, ऐसा जरूरी करना, भगवान तुम्हारा सब अच्छा करेंगे। उसके बाद दोनों तरबूज के छिलके और उस बीज को लेके वहां से जा रहे होते हैं कि तभी बंसी का पड़ोसी किशोर वहां से गुजर रहा होता है और बंसी के हाथ में तरबूज के छिलके देखकर वो कहता है, अरे बंसी, ये तरबूज के छिलके लेकर क्या कर रहे हो?
किशोर की बात सुनकर,
इन छिलकों के अंदर मिट्टी और खाद डालकर मैं तरबूज का बेल लगाऊँगा भाई।
ये सुनकर किशोर जोर जोर से हंसने लगता है और कहता है,
<laughs> माना तेरे पास पेट भरने को पैसे नहीं है, पर भूख और गरीबी के कारण तो तेरा दिमाग ही खराब हो गया है, इसलिए ऐसी बातें कर रहा है।
किशोर उसी तरह बंसी पर हंस रहा होता है। बंसी बिना कुछ कहे चुपचाप अपनी टूटी फूटी झोपड़ी में चला जाता है। वहाँ वो तरबूज के छिलके और बीजों को रख देता है। उन्हें देखकर, ये तरबूज के छिलके कहाँ से ले आए हो और इनका क्या करोगे? बंसी सारी बात राधा को बताता है और उसके बाद तीनों मिलकर उस तरबूज के छिलकों में खाद, मिट्टी, पानी उस बीज को डालते हैं जो उसे बूढ़े पति पत्नी ने दिए होते हैं। उसके बाद उस तरबूज के छिलकों को वो बाहर रख देते हैं। उसे ऐसा करते देखकर किशोर उसकी टूटी झोपड़ी में आता है और फिर कहता है, भाई बंसी, बीज डालने के लिए अगर कोई बर्तन नहीं है तो मुझसे ले ले। ऐसे तरबूज के छिलके में कोई बीज डालने से तरबूज की बेल नहीं निकलने वाली।
उसकी बात सुनकर कुछ और गाँव वाले भी वहाँ आ जाते हैं और बंसी को ऐसा करने से मना करते हैं, पर बंसी किसी की नहीं सुनता। वो वैसा ही करता है जैसा उस बूढ़े पति पत्नी ने कहा था। कुछ ही दिनों में उस तरबूज के छिलकों में से बेल निकलने लग जाती है। धीरे धीरे बेल बहुत लंबी होने लगती है और उसमें बहुत सारे तरबूज निकलने लगते हैं। सुबह किशोर जब उठता है तो ये सब देखकर,
अरे ये कैसे हो सकता है, छिलकों में से तरबूज कैसे निकल सकते हैं?
तभी वहाँ सुमन और बंसी आ जाते हैं और तरबूज की बेल पर इतने सारे तरबूज देखकर वो हैरान हो जाते हैं। तभी सुमन तरबूज के बेल से सारे तरबूज तोड़ लेती है। तीनों बहुत खुश हो जाते हैं। ये सब किशोर देख रहा होता है। थोड़ी ही देर बाद सुमन फिर से तरबूज के बेल के पास आती है। वो देखती है कि फिर बेल के ऊपर तरबूज ही तरबूज होते हैं। ये सब देखकर वो हैरान हो जाती है।
अरे अभी तो मैंने सारे तरबूज तोड़े थे, तो फिर ये तरबूज फिर से कहाँ से आ गए?
वो खुशी से चिल्लाते हुए अपने पिताजी को बुलाती है। उसकी आवाज सुनकर बंसी और राधा दोनों बाहर आते हैं और फिर से तरबूज की बेल पर इतने सारे तरबूज देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं। तभी बंसी कहता है,
ये कैसे हो सकता है, अभी तो हमने सारे तरबूज तोड़े थे।
अपने पति की बात सुनकर, कहीं ये जादुई तरबूज की बेल तो नहीं है?
माँ तुम सच कह रही हो, ये छिलके और बीज ये सब हमें उन बूढ़े बाबा और दादी ने दिया था और कहा था भगवान तुम्हारा भला करेंगे।
तीनों बहुत खुश हो जाते हैं और राधा कहती है,
सच में अब हमारी गरीबी दूर हो जाएगी इस जादुई तरबूज की बेल से। ये सब किशोर सुन रहा होता है और वो अपने आप से कहता है, ये जादुई तरबूज की बेल तो मेरे पास होनी चाहिए, मुझे कैसे भी करके ये जादुई तरबूज की बेल लेनी होगी। उधर दूसरी ओर बंसी, राधा और सुमन तीनों उस जादुई तरबूज की बेल से जरूरतमंद लोगों की मदद करने लगते हैं। पूरे गांव में बंसी की चर्चा होने लगती है। बंसी कुछ ही दिनों में बहुत अमीर हो जाता है। ये सब देखकर, कुछ तो करना पड़ेगा, मैं इस बंसी की इतनी तारीफ नहीं सुन सकता हूँ। कैसे भी करके मुझे ये जादुई तरबूज की बेल चाहिए, पर ऐसा क्या करूं? रात होते ही किशोर उस जादुई तरबूज की बेल के पास जाता है और उस जादुई तरबूज की बेल को वहां से तोड़ने की कोशिश करने लगता है। तभी उसे किसी के रोने की आवाज आती है। वो भागकर जाता है तो देखता है कि एक औरत सड़क पर मदद के लिए रो रही होती है। किशोर वहां जाता है पर उस औरत की मदद नहीं करता और बोलता है, अरे मुझे तो लगा था ये वो बूढ़े पति पत्नी होंगे जिसकी मदद करने से बंसी को ये जादुई बेल मिली थी, पर ये तो कोई औरत है। और वो औरत मदद के लिए चिल्लाती रहती है, पर किशोर उसकी मदद नहीं करता। वो जादुई तरबूज की बेल को तोड़ने के लिए चला जाता है। जैसे ही वो उस बेल को तोड़ने लगता है, उस बेल से छोटे-छोटे कीड़े निकलकर किशोर के शरीर पर रेंगने लगते हैं। किशोर चिल्लाकर भागने लगता है। तभी वो देखता है कि वो औरत देखते ही देखते एक बूढ़े पति पत्नी में बदल जाते हैं। ये सब देखकर, ये कैसा चमत्कार है। किशोर, तुम एक स्वार्थी आदमी हो। एक औरत जो तुमसे मदद मांग रही थी, तुमने उसकी मदद नहीं की, तुम्हारी यही सजा है। उसके बाद वो बूढ़े पति पत्नी गायब हो जाते हैं। बंसी के जादुई तरबूज की बेल की बात एक गांव से दूसरे गांव तक फैल जाती है। कुछ दिनों बाद उसके घर कई मीडिया वाले आते हैं। बंसी उन्हें सारी सच्चाई बताता है। बंसी की ईमानदारी की खूब प्रशंसा होती है और वो उसी तरह लोगों की मदद करते हुए जादुई तरबूज की बेल की देखभाल करता रहता है। हाय एवरीवन, क्या आपको भी गर्मियों में तरबूज खाना बहुत पसंद है? अगर हाँ तो हमें कमेंट करके बताना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब कभी भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच।